हेलो दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं औरिजनल चार्जर की पावर तो दोस्तों जब भी आप न्यू फोन खरीदते हैं तो उसके साथ आपको एक चार्जर मिलेगा तो वो original charger रहता है तो उसकी आज हम आपको power बताएंगे और दोस्तों उसका यूज करके आपको क्या-क्या फायदा रहेगा और क्या इसका नुकसान रहेगा ये सारा कुछ आज की इस वीडियो में हम cover करने वाले हैं वीडियों पुरा एंट तक बनेना दोस्तों वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं है लेकिन काफी knowledgeable वीडियो है तो वीडियों पुरा एंट तक बनेना वीडियो अच्छा लगे तो like, comment, subscribe और share जरूर करना साथ में आपको bell icon जरूर दबा देना है हम ऐसी टेक्नोय से लिटेट, मूबाइल इपेंग से लिटेट नहीं नहीं वीडियो अपने चैनल पर रोज अपलोड करते रहते हैं उसका notification आपको सबसे पहले मिले तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको यह charger company का नहीं है तो यह लगा के दिखा देता हूँ आपको मैं तो यह देख लिजे जो बैटरी का बॉक्स आ रहा है उसके अंदर यह charge दिखा रहा है आपको दिख रहा होगा तो यह देख लिजे तो अब हम इसको निकालेंगे और original charger लगाएंगे इसका original charger है तो यह देख लिजे दोस्तों original charger की power यह battery side में आपको दिखा रहा होगा और यहाँ पर फार्ज charging भी लिखा हो आ रहा है यह देख लिजे यहाँ पर आपको अलग से battery का charging का sign दिख रहा होगा यह देख लिजे और जब हमने दोस्तों इसका original charger नहीं दूसरा charger यूज किया तो आपने देखा कि जो battery का box बना है उसके अंदर इसमें charging का यह देख लिजे साइन्स हो कर रहा है और यहाँ पर फार्ज चार्जिंग भी नहीं लिखा हो आ रहा है तो आपको दोस्तों हमेशा original charger ही यूज करना है और जब भी आप दोस्तों save करके इसको charger को रखना है एकदम अगर आप का जो original charger है दोस्तों अगर उसे किसी भी तरीके से वो उसको damage हो जाता है तो फिर phone में बहुत सारा फिर दोस्तों phone में आपको fast charging की problem रहेगी और battery की problem रहेगी तो इससे दोस्तों battery life भी बहुत काफी कम हो जाएगी और charging में भी problem आने लग जाती है धिरे धिरे तो इसलिए दोस्तों हमेशा जब भी आप यूज करेंगे तो original charger ही यूज करेंगे तो आज की इस वीडियों बस इतना ही दोस्तों धन्यवाद